ये जरुप में तपश्या कर रहे हैं तो ये गहवरवन निज घर है राधा रानी का यहाँ पे मान लिला और मौर लिला हुई है तो राधा रानी ने जब मान किया है प्यारे शाम सुन्दन ने एक दूसरी का परस्पर स्रिंगार किया प्यारे ने प्यारे का और प्यारे ने प्यारी का तो स्रिंगार करते करते जब सोले स्रिंगार हो गया तो राधा रानी पूछने लगी ही प्यारे शाम सुन्दर मैं कितनी सुन्दर लग रही हूँ यह तो बताओ तो प्यारे शाम सुन्दर ने बहुत अनुने विने किया कि किसोरी जू रहने जो क्या हो गया आप बहुत सुन्दर लग रही हो ने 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 फिर भी तो कुछ कहो तो प्यारे शाम सुन्दर से राधा राने जिद कर गई तो जिद कर गए तो प्यारे शाम सुंदर को कुछ न कुछ उपमा राधा रानी की मुखार विंदिकी देनी पड़ी तो प्यारे शाम सुंदर बोले है प्यारी जो आपका मुख कमल जैसे शरग पूरिमा का चंद्रमा सुंदर लग रहा है ऐसे आपका मुख कमल सुन्दल लग रहा है सोभाय मान हो रहा है तो इसी बात पर बस राधारानी गुश्टा हो गई थी मान ले लिया था क्यों कि चंद्रमा तो घठता बढ़ता है पंद्रा दिन घठता है पंद्रा दिन बढ़ता है और इसको ग्रहन भी लगता है तो चंद्रमा तो कलंकित है तो इसी बात पर राधारानी हमारी रुष्ट होके और मान मंदिर पे बैठ गई थी तो प्यारे शाम सुन्दर तो उनके बगर एक ख्यन भी देना उनको तो पसंद नहीं है बेचेनी हो जाती है बड़े परिशान हो जाते हैं तो प्यारे शाम सुन्दर बोले अरी सक्षियों सक्षियों में मैं ललतार सक्षी थी तो ललिता सक्षी से बोले अरी सक्षी हमारी प्यारी जो हमसे थोड़ा सा नाराज हो गई है मान ले लिया है तो आप हमारी मान को इनकी राधा रानी को मान की कोई ऐसी लीला हो जो इनका मान भंग हो जाए तो ऐसी कोई लीला बताओ सक्की ओ ऐसा कोई उपाय बताओ तो ललिता सक्की जो थी है प्यारे शाम सुंदर कोई बात ने है ये तो ना कुछ बात है और हम आपके राधा रानी के और आपके प्रैम को बरकरार कर रहेगी तो राधा रानी उनको मोर चुगाने की बड़ी जोजाना मोर चुगाती थी दाना डालती थी मोरों को तो ललिता सकी जो थी वो बोली अरी प्यारी जू आज मोर कुटी पे बहुत सारे मोर आये हुए हैं करोणों की शंख्या में मोर हैं चलिए आज वहां पे मोरों को दाना चुवाएंगी तो शक्या अश्ट शक्या और प्यारी जू वहां मोर चुवाने के लीन चल दी तो प्यारे शाम सुन्दर को तो सब पता था पहले से ही वहां पे मयूर रूप धारण करके उन मोरों के बीच में निर्थ कर रहे थे तो प्यारी जू तो जैसे की बार-बार नत्मस्तक हो रहे थे राधारानी की चरणों में शमा याचना मांग रहे थे तो राधारानी तो समझ गई कि ये कोई आम मोर नहीं है ये तो प्यारे शाम सुन्दर नजदा आ रहे हैं एक ठांग पे निर्ट कर रहे हैं तो प्यारे शाम सुन्दर हैं तो एक दूसरी ने आलिंगन किया और उनका मान भन्व हो गया तो राधा रानी और हमारी प्यारे शाम सुन्दर मोर बने और राधा रानी मोरनी बनी और जो सख्यां थी वोई कोयल कोई पकिया कोई करके ऐसे सब सख्योंने भी पक्षियों का रूपदारन किया तो वहाँ पे मोर लीला होई काना मोर बन आयो काना मोर बन आयो तो राधा रानी को दिखायो तो ये मोर पुटी की लीला राधास्थमी के दूसरे दिन नौवी वाले दिन होती है तो वहाँ पे लड़ू की बारिस होती है सब भक्तों को लड़ू खिलाते हैं भगवान और वहाँ पे जो मोर भगवान की दर्षन नहीं कर पाता है कोई भक्त ऐसा होता है जो वहाँ नहीं चड़ पाता है मोर कुटी पे तो प्यारे शाम सुंदर यहां पे भी यह दिप्य राश मंडल है यहां पे भी मोर का रूप धारन करते हैं और मोर लीला यहां पे भी सब भक्तों को दिखाते हैं तो यह गहवर्वन निज घर है राधा रानी का यहां पे प्रिया प्रितम आज भी नित्य राश करते हैं बुलो राधा रानी की गहवर्वन धाम की राश विहारी भगवान की